Hello student, Pragati Path Patna की यूट्यूब चैनल पर आज से मैं Sanjay Mishra आप लोगों के लिए मैथ्स का क्लास लेकर आया हूँ। इसमें हमारा पहला चैप्टर होगा basic concept of commercial math. जहाँ तक हम जानते हैं कि BASIC CONCEPT की बात जहाँ तक है, BASIC CONCEPT भले COMMERCIAL MATH की हो या किसी की हो, तो पहला काम ये है कि हमें उसके लिए फास्ट कैलकुलेशन होना ज़रूरी है। ठीक, तो फास्ट कैलकुलेशन में हम लोग जानते हैं जोड़, घटाव, गुना, भाग, square, square root, cube, cube root होते हैं। लेकिन जोड़, घटाव, गुना, भाग के लिए हम स्पेशल क्लास लाएंगे और अभी हम शुरू करने जा रहे हैं आप लोगों के लिए स्क्वायर। तो पहला काम हम लोग शुरू करें स्क्वायर। स्क्वायर स्क्वायर जानने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है हमको कम से कम एक से लेके नौ तक याद होनी चाहिए। तो एक से लेके नौ तक याद होनी चाहिए, लेकिन बैंकिंग वाले बच्चों को हम मैं कहूँगा, बैंकिंग सेक्टर वाले को कि पच्चीस तक याद रखें तो उन्हें कलम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन सभी के लिए कम से कम पहला काम है कि एक से लेके नौ तक याद हो, अवश्य याद हो। जैसे एक का स्क्वायर एक, दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, छः का स्क्वायर छत्तीस, सात का स्क्वायर उनचास, आठ का स्क्वायर इक्यासी चौंसठ और नौ का स्क्वायर इक्यासी होता है। अब देखा जाए, अब इसके बाद जितने भी अंक होंगे सभी दो अंकों वाली संख्या होंगी। तो किसी भी दो अंकों वाली संख्या का स्क्वायर हमको ज्ञात करनी हो तो सबसे पहला काम करना है कि जस्ट एक एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं। जैसे मैंने लिया एक एग्जाम्पल थर्टी टू। अब देखो थर्टी टू का स्क्वायर यदि हमें पूछा जाए तो पहले इसको दो भाग में बांट दो, इकाई वाले और दहाई वाले, इसका स्क्वायर करो और दहाई वाले का स्क्वायर करो। लेकिन इसमें एक परेशानी क्या है कि इकाई वाले स्क्वायर को जब करोगे तो उसमें जब एक अंक आए तो उसे जीरो लगाकर दो अंक बना दें। दो का स्क्वायर चार, एक अंक आए तो जीरो लगा दो, लेकिन दहाई वाले में कुछ नहीं करोगे। तीन का स्क्वायर नौ। अब क्या करना है कि मूल संख्याओं को आपस में मल्टीप्लाई कर दो और फिर उसे दो से गुना कर दो, तो तीन दुना छः दुना बारह, बारह। अब इसको बारह के इकाई स्थान इकाई वाले पार्ट में जोड़ दो, दो, और इसका दहाई स्थान दहाई वाले पार्ट में जोड़ दो। अब देखो चार दो नौ एक दस, इसका मतलब है बत्तीस का स्क्वायर हो जाएगा दस सौ चौबीस। फिर इसे देख लो, कोई भी दो अंकों वाली संख्या का इकाई और दहाई के दो पार्ट बांट दो, इकाई वाले अंक का स्क्वायर करो और दहाई वाले अंक का स्क्वायर करो। इसमें एक परेशानी क्या है कि इकाई वाले अंक का यदि स्क्वायर करें, एक अंक आए तो उसे एक जीरो लगाकर दो अंक बना दो। अब इसके बाद दोनों की बात करोगे तो तीसरा दहाई वाले में कुछ नहीं करना है, स्क्वायर करके छोड़ देना। इकाई दहाई को मल्टीप्लाई करके उसे दो से मल्टीप्लाई करो तो तीन दूना छः दूना बारह, बारह जो भी आएगा रिजल्ट उसके इकाई स्थान इकाई वाले पार्ट में जुटेगा और दहाई स्थान दहाई वाले पार्ट में जुटेगा। तो दो जोड़ दो, इधर एक जोड़ दो, चार दो शून्य एक, तो दस सौ चौबीस। जस्ट दूसरा एग्जाम्पल फिर देख लेते हैं। जैसे मैंने लिया फोर्टी सेवन, अब देखो इधर सात इधर चार, इसके स्क्वायर सबको पता है उनचास, ये दो अंक हो गए, इसे कुछ नहीं करना है, इसे स्क्वायर करो सोलह। अब इकाई दहाई को मल्टीप्लाई करो और इसको फिर किससे दूना कर दो, दो से, सात और अट्ठाईस दूना छप्पन, छप्पन लिखा। अब इसे पार्ट कर दो, छः यहाँ जोड़ो, पाँच यहाँ जोड़ो, ठीक, नौ छः चार दस, छः पाँच ग्यारह एक बारह, एक एक दो। अब इसके मतलब है सैंतालीस के स्क्वायर जो होगा वो होगा आपका बाईस सौ नौ। ठीक है, फिर एक बार समझ लीजिए, फोर्टी सेवन के स्क्वायर जो है इसको हम यदि करें तो सात के स्क्वायर उनचास, दो अंक ऑलरेडी हो गया, चार के स्क्वायर सोलह। अब हम लोग क्या करते हैं, इकाई दहाई को मल्टीप्लाई करते हैं और उसको दो से मल्टीप्लाई करें, सात चौक अट्ठाईस दूना छप्पन, छप्पन का छः उनचास वाले पार्ट में और पाँच सोलह वाले पार्ट में, तो नौ तो नौ लिखा गया, छः चार दस, छः पाँच ग्यारह एक बारह, एक एक दो। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट एक एग्जाम्पल और ले लो। तीसरा मान लो हमने लिया एट्टी थ्री, एट्टी थ्री का स्क्वायर बना, आप एट और थ्री, थ्री का स्क्वायर लिखो, एट का स्क्वायर लिखो, तीन का स्क्वायर नौ, लेकिन एक अंक बना तो जीरो नौ लिखा, आठ का स्क्वायर चौंसठ। अब क्या करो, इस दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, फिर दो से मल्टीप्लाई कर दो, आठ एक चौबीस दूना अड़तालीस, अड़तालीस। अब क्या करो, यहाँ आठ लिखो, यहाँ चार लिखो, अब जोड़ दो, नौ आठ चार चार आठ छः, इसका मतलब इसका स्क्वायर हुआ सिक्स एट एट नाइन। ठीक है, मेरा ये कहना है कि जो भी बच्चे यदि चैनल को देखते हैं तो कॉपी कलम लेके बैठें, ठीक है, और जितने बताते जाएं आराम से सीखते जाएं, घर बैठे या पढ़ सकते हैं, इसको हमेशा ध्यान देते रहोगे। ठीक है, नेक्स्ट फिर एग्जाम्पल क्लास में ही रट लो। नेक्स्ट आओ, जैसे मैं लिखा फिफ्टी नाइन, फाइव का स्क्वायर नाइन का स्क्वायर, इसका वैल्यू एट्टी वन ट्वेंटी फाइव। अब इसको मल्टीप्लाई कर दो, फिर दो से मल्टीप्लाई कर दो, forty five into two ninety, zero लगाओ नाइन लगाओ, वन एट फोर थ्री, इसका मतलब इसका आंसर होगा थ्री फोर एट वन। ठीक है, ठीक है, एक दो एग्जाम्पल और देख लो। जैसे मान लो छोटा सा एग्जाम्पल ट्वेंटी थ्री है, इसके स्क्वायर देखो थ्री टू स्क्वायर नाइन, लेकिन जीरो नाइन लिखोगे, इसको तो वैसे लिखोगे चार। अब क्या करें, ये दोनों को मल्टीप्लाई करके दो से मल्टीप्लाई करना है, तो तीन दुना छः दुना बारह, बारह का दो जीरो के सामने, यहाँ एक, नौ दो चार एक पाँच, तो तेईस का स्क्वायर सब जानते हैं क्या होता है, पाँच सौ उनतीस। ठीक है, अब देखो इसका यूज हम तीन अंक में भी कर सकते हैं, लेकिन जनरली उसमें हम स्पेशल रूल्स भी बताएंगे, लेकिन फिर भी देखो थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लो, दो सौ पच्चीस तक का यूज़ करो, बैंक पीओ तक दो सौ पच्चीस तक का यूज़ होता है। अब जैसे मान लो, जैसे में लिखा है वन जीरो फोर के स्क्वायर, लेकिन इसमें क्या करना है, इकाई पहला पार्ट और रेस्ट जितना है दूसरा पार्ट हो जाएगा, तो चार यहाँ दस, चार का स्क्वायर और दस का स्क्वायर, फोर का सिक्सटीन, इसका हंड्रेड। अब क्या करें, दो पार्ट बोले हैं, इस पार्ट इस पार्ट को गुना करो, फिर दो से मल्टीप्लाई करो, चालीस दुना अस्सी। अब देखो इसमें जीरो लगाओ, इसमें आठ लगाओ, जोड़ दो, छः एक आठ शून्य, तो इसका आंसर हो जाएगा one zero eight one six. ठीक है, फिर देखो एक आध एग्जाम्पल और देख लो।
जैसे मैंने लिखा वन वन सेवन, अब देखो दो पार्ट मार दो, एक ये सात के स्क्वायर ग्यारह के स्क्वायर, इसका वैल्यू फोर्टी नाइन, इसका वैल्यू वन ट्वेंटी वन, ठीक है। अब फोर्टी नाइन, अब इस दोनों को मल्टीप्लाई करो, फिर इसको मल्टीप्लाई करो, सतहत्तर दूना एक सौ चौवन, चार इसमें जोड़ो, पंद्रह इसमें जोड़ो, नौ नौ चार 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 आठ, पाँच एक छः दो एक, इसका मतलब इसका आंसर होगा one two six eight nine, ठीक है। लेकिन स्पेशल रूल्स कुछ बता देते हैं जो आपको आसानी होगी बड़ा बड़ा बनाने में। जैसे एग्जाम्पल देखो, स्पेशल रूल्स पहले हम लोग जाने। तो पहला काम हमको क्या करना, हंड्रेड बेस मानना है, ठीक है, इसके क्लोज आना है, अबव और बिलो। तो जैसे पहले हम बिलो देखते हैं, तो बिलो हमारा कंसेप्ट होगा 75 से लेकर 99 तक, ये बिलो वाली पार्ट, और 101 से 125 तक अबव वाली पार्ट, ठीक है। अब चलो पहले बिलो वाली पार्ट कर लें। अब आ जाओ, जैसे एग्जाम्पल लेते हैं हम 94। अब हमको देखना है कि 94 हमारे पास 100 से कितना कम है, तो 100 से हमारा कम है 6, तो जितना कम होगा उसका स्क्वायर करो और दो अंक लिखो, 6 का स्क्वायर 36, दो अंक हो गया तो 36 लिख दिया, ठीक। अब कह रहा है जितना ही कम हो उसे मूल संख्या से सब्ट्रैक्ट कर दो, तो 6 घटा दो, कितना होगा? 88, बस इसका रिजल्ट हो गया 8836, ठीक है। अब देखो इसको उस हिसाब से यदि प्रूफ करना चाहें तो हम देख लेते हैं, लेकिन एक दो एग्जाम्पल हम देख लेंगे। जैसे 94 का हम उस हिसाब से चलते देखो क्या होता है, बनाए होंगे 4 9, दो अंक वाला तो इसे हम बना सकते हैं आराम से। तो 4 का स्क्वायर होता है 16 और 9 का स्क्वायर होता है 81। अब इसको गुना करते हैं, नौ चौका छत्तीस दूना बहत्तर, अब इसमें 2 जोड़ दिए, इसमें 7 जोड़ दिए, 6 2 1 3 7 1 8 8। तो जनरली होता है कि दो अंकों वाली संख्या हम पहले तरीका से हम आराम से सीख चुके हैं, लेकिन इस तरीका से भी सीखेंगे तो हमेशा इसको नहीं, इसको ही देखेंगे अभी हम, ठीक है। रेस्ट हम लोग दूसरा फिर से एग्जाम्पल देख लो इसको, चौरानवे सौ से छः कम है तो छः का स्क्वायर किया, दो अंक बन गया ऑलरेडी, छत्तीस लिख दिया। या अब जितना कम है तो सौ से छः कम है तो छः घटा दिया तो अठासी, तो रिजल्ट क्या होगा अठासी छत्तीस। नेक्स्ट दूसरा एग्जाम्पल एक देख लेते हैं, जैसे मैंने लिखा 91, कितना कम है 100 से? 9 कम, 9 का स्क्वायर इक्यासी, इक्यासी लिख दिया, 9 सब्ट्रैक्ट कर दिया 82। अब देखो इसका आंसर क्या हुआ, 8281। फिर एक बार जान लें, 100 से 9 कम है तो 9 का स्क्वायर इक्यासी हुआ, जितना कम है उसे सब्ट्रैक्ट कर दिया, आंसर क्या हो 8281। एक थोड़ा सा इससे दूर लो, 9 तक तो सबको याद है तो आराम से बन जाए, 9 से ऊपर के लिए देखते हैं। जैसे मैंने लिया 88, 88, ये सौ से कितना कम है, 12 कम है, तो 12 का स्क्वायर 144। हमने अभी बोला दो अंक लिखे तो दो अंक में इकाई दहाई ही केवल लिखाएगा और रेस्ट पार्ट कैरी हो जाएगा, तो 44 लिखा। अब 12 कम है तो 12 घटा दिया तो केवल कितना हो गया 76, और जो कैरी होगा रिजल्ट में जुड़ जाएगा, तो 76 एक क्या होगा 77। अब तीन अंकों वाले थोड़ा सा आराम से देख लो, अट्ठासी सौ से बारह कम, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस तीन अंक हो गया, इसलिए अंतिम दो अंक इकाई दहाई हम लिखेंगे, रेस्ट जो होगा उसे कैरी कर लेंगे, कम हो या अधिक हो, उससे पहले कम हो तो उसे घटा दें और कैरी वाले बात को जोड़ दें, तो आंसर क्या है सेवन सेवन फोर फोर। ठीक है, नेक्स्ट देखो एग्जाम्पल, मैंने लिया 87, कितना कम है तेरह, तेरह के स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, देखो दो अंक छः नौ लिखा, एक कैरी हो गया। अब तेरह इसमें सब्ट्रैक्ट कर दो, कितना घट चार सात, और ये एक जो बचा उसको जोड़ दो, कितना होगा पाँच सात। अब देखो इसका वैल्यू हो गया सेवन फाइव सिक्स नाइन। ठीक है, अब चलते हैं हम लोग सौ से ऊपर पर। ठीक है, आगे बढ़ो, जैसे हम एग्जाम्पल लें एक सौ सात, ठीक है, सौ से कितना अधिक है सात, सात के स्क्वायर उनचास, ऑलरेडी दो अंक हो गए उनचास, उसमें कम था तो हम लोगों ने घटाया, इसमें अधिक है इसमें क्या करेंगे जोड़ेंगे, सात सात चौदह एक एक, तो आंसर एक एक चार। अब देखो इसमें थोड़ा सा क्या अंतर, उसमें अधिक या कम होगा उससे स्क्वायर करेंगे, दो अंक लिखेंगे, फोर्टी नाइन लिखा, अधिक है इसलिए जोड़ेंगे, कम रहेगा तो घटाएंगे, तो मेरे पास सात के स्क्वायर उनचास, दो अंक हो गए। अब अधिक है इसलिए जोड़ दिया तो कितना होगा एक सौ चौदह उनचास। नेक्स्ट आओ, एक एग्जाम्पल फिर देखो, एक सौ नौ, नौ अधिक नौ का स्क्वायर इक्यासी, दो अंक हो गया। अब अधिक है इसलिए जोड़ दो, एक सौ अट्ठारह, आंसर एक एक आठ आठ एक, खत्म। ठीक है, फिर एग्जाम्पल देखते हैं और देख लेते हैं। जैसे मैंने लिखा एक सौ चौदह, अब देखो इसमें चौदह अधिक है तो चौदह के स्क्वायर को याद होना चाहिए, नहीं तो तरीका तो बता चुके हैं। एक सौ छियानवे, दो अंक लिखोगे तो छियानवे लिख दिया, ये कैरी हो गया, एक कैरी हो गया। अब इसमें पहले चौदह जोड़ दो, चौदह जोड़ा चार चार आठ, एक सौ अट्ठाईस, लेकिन एक कैरी जो बचा हुआ था उसको फिर जोड़ दो, तो आंसर होगा एक दो नौ नौ छः। ठीक है, रेस्ट। फिर एग्जाम्पल कर लो, जैसे मैंने लिखा एक सौ बाईस, एक सौ बाईस की बात करो, कितना अधिक है? बाईस। अब बाईस का स्क्वायर तो तुम्हें तरीका पता है, तो चार सौ चौरासी, अब तो प्रैक्टिस करने पर हो जाएगा, तो दो अंक होगा चौरासी। अब चलो बाईस में जोड़ो, बाईस जोड़ोगे तो दो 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 चार एक, और कैरी वाला पार्ट कितना है? चार, तो चार जोड़ दो, आठ चार एक, तो आंसर क्या होगा? एक चार आठ आठ चार। चलिए ऐसा करते हैं, सौ को बेस मानकर और आगे थोड़ा सा और सीखते हैं। वैसे मैं तो बोल चुका हूँ कि दो सौ सवा दो सौ तक तो हमको जानना जरूरी है, ठीक है। तो सौ यदि हम बेस मानते हैं तो इससे हम आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं और पीछे भी बढ़ते हैं। सौ से हम दो सौ, तो जस्ट डबल करेंगे दो सौ बन जाएगा। सौ से यदि हम पचास करें तो जस्ट इसको आधा कर दें, हाफ कर देंगे तो हो जाएगा। अब हम लोग थोड़ा सा इसको भी ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल ले लो, जैसे लिखा मैंने दो सौ सात। अब देखो वही सेम कंसेप्ट है सौ वाला, सात अधिक सात का स्क्वायर फोर्टी नाइन मैंने उनचास लिखा मैंने। अधिक वाले पार्ट में क्या करते हैं, जोड़ते हैं, तो दो सौ चौदह। लेकिन थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है, जोड़ने या घटाने वाला प्रश्न आएगा तो सौ का जितना गुना होगा उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो दो गुना है तो दो सौ मल्टीप्लाई कर दो, चार सौ अट्ठाईस, तो इसका आंसर होगा चार दो आठ चार नौ। अब फिर एक बार देख लो, सेम कंसेप्ट है सौ वाला, सात अधिक सात का स्क्वायर उनचास, ठीक, उनचास लिखा। अब देखो अधिक है इसलिए जोड़ दिया तो कितना होगा दो सौ चौदह, दो सौ चौदह के का अब यहाँ पर क्या करना होगा, दो सौ जो है सौ का दुगुना होता है इसलिए डबल कर देंगे, तो दो सौ चौदह को दो सौ मल्टीप्लाई कर दिया, कितना होगा चार सौ अट्ठाईस उनचास, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल दो चार और ले लेते हैं। जैसे मैंने लिखा दो सौ नौ, नौ का स्क्वायर क्या होगा? इक्यासी, एटी वन लिखा, नाइन ऐड कर दो, टू वन एट, दो सौ है, डबल कर दो, चार सौ छत्तीस, four three six eight one. Answer क्या हुआ? Four three six eight one. ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल ले लो। और जैसे मैंने लिखा दो सौ तेरह, टू वन थ्री, तो तेरह का स्क्वायर होगा कितना? वन सिक्स नाइन, लेकिन दो ही अंक हम ले सकते हैं, सिक्स नाइन। अब क्या करो, इसमें पहले थर्टीन ऐड कर दो, सिक्स टू टू। अब क्या करो, इसका डबल कर दो, चार सौ बावन, लेकिन एक जो बचा हुआ था पहले से कैरी वाला उसको इसमें ऐड कर दो, थ्री फाइव फोर, तो four five three six nine your answer. ठीक है, नेक्स्ट अब हम लोग चलते हैं दो सौ से नीचे की बात करते हैं। थोड़ा सा ध्यान दो, जैसे मैंने लिखा वन नाइन्टी टू, दो सौ से कितना कम? आठ, तो आठ का स्क्वायर कितना होगा? चौंसठ, चौंसठ लिखा, कम है तो पहले घटा दो, तो हो गया एक आठ चार, दो सौ क्लोज है, जैसे इसको डबल कर दो, चार दूना आठ, अठारह दूना छत्तीस, आंसर होगा three six eight six four. ठीक है, नेक्स्ट आओ, एक एग्जाम्पल और ले लो, जैसे वन एट्टी एट कितना कम? बारह कम, बारह कम का एक चार चार, दो अंक ले लो, चौवालीस लिख दो, एक कैरी हो गया। ठीक है, अब आ जाओ, बारह घटा दो, छः सात एक, अब इसको डबल कर दो, छः दूना बारह, सत्रह चौंतीस से पैंतीस, अब एक बचा हुआ था, एक ऐड कर दो, तीन पाँच तीन, तो इसका आंसर होगा तीन पाँच तीन। ठीक है, सही हो गया। अब देखो थोड़ा सा आगे और बढ़ते हैं, अब चलो अब आ जाओ थोड़ा सा पचास के नज़दीक, ठीक, अब पचास का कंसेप्ट मैं पहले बता दिया, ये सौ का आधा होता है। अब इसका क्लोज चलते हैं हम लोग। जैसे मैंने लिखा फोर्टी सेवन का स्क्वायर, अब बताओ ये कितना कम है, तीन, तो तीन का स्क्वायर हो गया नौ, लेकिन दो अंक लिखेंगे तो जीरो नौ लिखेंगे। अब जितना कम है उसको सब्ट्रैक्ट कर दो, तीन घटाया कितना है चौवालीस, लेकिन आधा का कंसेप्ट है, जैसे वहाँ पर दुगुना किए यहाँ पर आधा करेंगे तो आधा करेंगे तो क्या हो जाएगा इसका बाईस, आंसर होगा बाईस सौ नौ। तो यहाँ पर हम इससे भी बना सकते हैं, लेकिन पहले भी बता चुके दो अंकों वाली संख्या कैसे बनता है, ठीक है। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, share करें और सब्सक्राइब अवश्य करें, ठीक है। तब हम आगे फिर वीडियो हम डालते रहेंगे इसमें। अब चलिए आगे नेक्स्ट एक एग्जाम्पल फिर ले लीजिए। जैसे मैंने लिखा फोर्टी फोर, अब देखो ये कितना कम है, छः कम है, तो छः का स्क्वायर होगा छत्तीस, थर्टी सिक्स मैंने लिखा यहाँ, छः घटाया तो ये हो गया तुम्हारा अड़तीस, लेकिन आधा करने का कंसेप्ट है तो आधा करेंगे तो क्या होगा उन्नीस, तो आंसर होगा वन नाइन थ्री सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल, अब देखिए फिर से आगे, जैसे मैं ले लिया बावन, बावन का स्क्वायर, ठीक है। अब बावन के स्क्वायर की बात करो तो बावन तो दो अधिक है तो दो का स्क्वायर कर दो तो चार होगा, लेकिन एक अंक बना इसलिए जीरो चार लिखो, दो अधिक है इसलिए जोड़ दो तो बावन दो चौवन, लेकिन पचास का कंसेप्ट है इसलिए आधा कर दो तो इसका वैल्यू होगा टू सेवन जीरो फोर, ये होगा पचास ऊपर की बात, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल और लेते हैं। जैसे मान लो लिया मैंने सिक्सटी वन, पचास से कितना अधिक है, ग्यारह अधिक है, तो ग्यारह के स्क्वायर कितना हो जाएगा वन टू वन, तीन अंक आ गया, अंतिम दो संख्या ले लो, इक्कीस ट्वेंटी वन लिया, अब इसमें ग्यारह ऐड कर दो, दो सात, अब इसको आधा कर दो कितना होगा छत्तीस, और एक बचा हुआ था इसको ऐड कर दो कितना होगा सैंतीस, तो सैंतीस सौ इक्कीस। इस तरह से हम लोग क्या पचास वाला भी कर सकते हैं, दो सौ वाला भी कर सकते हैं, सौ वाला भी कर सकते हैं, लेकिन जनरली हम लोग को जैसे मैंने बता तो दिया, लेकिन तुम्हें क्या करना है, एक से लेके आपको निन्यानवे तक पर प्रैक्टिस कर लेना है, ठीक है। तो मैंने पहले कह दिया था कि सबको कॉपी कलम लेके बैठना है, कॉपी कलम लेके बैठो और आराम से प्रैक्टिस करो, तो क्या होगा, यदि कोई भी प्रॉब्लम होगी तो तुम कमेंट में लिखो, उसमें फिर हम देखेंगे, लेकिन इसका वर्ड्स प्रॉब्लम हम दूसरे वीडियो में डालेंगे, ठीक है। बहुत जल्दी इसका आएगा, जो एसएससी और रेलवे में ऐसा क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, ठीक।